प्यारे बिद्यार्थियों नमस्कार मैं स्वागत करता हूँ आप सभी का इस ओनलाइन म्यूजिक की क्लास में आज हम म्यूजिक की कुछ थियोरी के बारे में जानेंगे आज का विसय है संगीट स्वर और स्वरों के शास्तरी नाम या स्वरों के संस्कृत नाम मैं ललित्मोहन आरिया सभी विद्यार्थियों से आगरह करना चाहूँगा कि इस विसय को ध्यान पूरत सुने और सुनने के पसाद अपनी अपनी कापी में इसको नोट कर ले मेरा पहला विशय है संगीट क्या है बच्चो एक प्रश्न मन में आपके आता होगा कि सबसे पहला प्रश्न की संगीट क्या है संगीट की जो परिभासा दी गई है शास्त्रू में वो इस परकार है गायन वादन और नित्य इन तीमों कलाओं का मेल संगीट कहलाता है गायन वादन तथा नित्य के मेल को संगीट कहा जाता है संगीट के प्रकार संगीट के तीन प्रकार है शास्त्री संगीट उपशास्त्री संगीट और लोग संगीट इसके बाद हम जानेंगे कि स्वर क्या है स्वर किसे कहते है स्वर वह नाद जो अपने आप ही अर्थात किसी साहता बिना ही सुनने वालों के चित्त को प्रसन करे स्वर कहलाते है यह संगीत रतनाकर में कहा गया है संगीत रतनाकर में यह परिभासा दी है कि जो स्वर आपको सुनने में अच्छा लगे आपके मन को रंजित करे आपके मन को प्रशन करे वह संग्य स्वर कहलाता है इसकी आधनिक परिभासा भी जानते हैं संगीत में नित्य काम आने वाले निस्चित अंतरों पर इस्तित मुख्य साथ स्वर या मुख्य साथ नादों को स्वर कहते हैं जैसे सारे गाम पधनी ये सब स्वर जो हैं अपने आप में एक एक नाद है जिसे स्वर कहा गया है तीसरी परिभासा भी इसकी आधनिक परिभासा है कानू को मधुर लगने वाला नियमित आंदलन संख्या जो संगीत में उपयोग हो सके स्वर कहलाता है अर्थात जो स्वर कानू को अच्छा लगे अर्थात कनप्री हो जो धनी कनप्री हो और नियमित आंदलोनों से बधीवी नियमित आंदलोनों का आर्थ है बाइब्रिशन्स उसमें एक particular time की vibrations होती है उनकी particular आंदलनों की संख्या होती है जो संगीत में उपयोग हो सके इन्हें हम स्वर कहते हैं स्वर के प्रकारों के बारे में जानते हैं स्वर कितने प्रकार के होते हैं स्वर दो प्रकार के होते हैं शुद्धिस्वर और विकृत्ष्वर शुद्धिस्वर सारे गर्म पधनी ये साथ स्वर जो हैं शुद्धिस्वर हैं और विकृत्ष्वर चार हैं रे गर्धनी और एक स्वर इसमें एट किया हुआ है म जो कि तीवर्म कहलाते हैं अर्थात कूल मिलाकर विकृत्ष्वर पा होते हैं जिनको हम विक्षत स्वर कहते हैं अर्थात वो अचला इमान होते हैं और अचल स्वर वो स्वर होते हैं जो अपने स्थान पर इस्थेर हैं जैसे सा और क्षोरyr कुम मिलाकर कुल बारहस्वर संगीत में होते हैं ये बारहस्वर एक सब्तक के अंतरगत आते हैं जिसको हम आगे एक पिक्चर के माध्यम से जानेंगे इस पिक्चर के माध्यम से हम स्वरू को पहचान सकते हैं इसमें देखे ये पहले मैंने किस प्रकार से ये बना रखाया पिक्चर ये एकदम आपको एक हार्मोनियम की तरह लग रहा है ये एक सब्तक के अंतरगत आने वाले सभी स्वरों का डाइग्राम है पहला काला स्वर सा कहलाता है दूसरा काला स्वर रे है तीसरे काले से पहले गर फिर तीसरा काला म चौथा काला प पांचमा काला धा कहलाता है और उसके बार यहाँ पर यह सपेद जो है यह नी है पहले काले से अर्थाथ यहाँ पर छटा काला देख रहे हैं अर्थाथ यह पहला काला कहलाता है यहाँ से फिर से एक दूसरा सब्तक शुरू हो जाता है उससे पहले यह नी है नी तक ही एक सब्तक कहलाता है इस सा से लेके इस नी तक कु जाते हैं, सा और रे के बीच में यहां देख रहे हैं, यह रे कोमल रहे हैं, और सुद्धगा से पहले यह कोमल गर, और तत पर साद मा और पा के बीच में जो स्वर आ रहा है, मा तीब्र कहलाता है, पा और धा के बीच में यह जो स्वर दिख रहा है, यह धा है, यह कोमल धा ह और नि साथ अर्था नी से पहले वाला जो स्वर है ये नी कोमल नी है इस प्रकार से हम कुल स्वरों को गिने तो ये बारा स्वर बन जाते हैं एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बारा ये बारा स्वर मिलाकर एक सब तक का निर्मान करते हैं सब तक कितने प्रकार की होते हैं इस बिसे में हम बाद में पढ़ेंगे उससे पहले हम इनके शास्त्री नाम और स्वरों के संस्कृत नाम जान लेते हैं पहला स्वर है साथ, सडज, रे, रिशब, ग, गंधार, म, मध्यम, प, पंचं, ध, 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 न, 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 इस, प्रकार से ये इनके शास्त्री नेम हैं थे संस्क्रित नाम है जड़ क update News का दूसरा नाम इसलिए भी बड़ा है क्योंकि यह सवरों के बीच माँ तीन सवर उपर तीन नीचे देख रहे हैं यह बिल्कुल मध्य में पढ़ता है जिसकारण इसको मध्यम भी कहा गया पपंचम क्वेल पक्षी है क्वेल पक्षी की आवाज से पंचम का निर्मान हुआ है और धा धैवत घोड़ा और अर्था और या फिर मेड़ इन दो जी एनिमल से जो है इसका निर्मान हुआ है धैव इसको आप अपने घर पर भी महसूद कर सकते हैं पक्षियों की आवाज सुनकर अंत में आईए कुछ प्रस्न पार्ट को समझने के लिए मैं पूस्टूंगा इन प्रस्नों को आप अपनी अभ्यास पुस्तिगा में लिख लिए संगीत का अर्थ क्या है संगीत में कितने स् होते हैं पंचम स्वर कैसे बना स्वरों के संस्कृत नाम क्या है कि आज का लेशन यहीं पर समाप्त होता है मैं सभी विद्यार्थियों से आग्रह करता हूं कि वो विद्यार्थी जो भी इस आडियो ये वीडियो को देख रहे हैं वो इन सभी परिभासाओं को इन सभी जो भी आज आपने देखा इसको अपनी अभ्यास पुस्तिका में नोट कर ले आप सभी ने अपनी मियूजिक की नोट बुक बनाई होगी उस नोट बुक में नोट कर ले और इसे और प्रेयर कैसे बजाई जाती है, उस पर स्वरली पी कैसे निकाली जाती है, इस सब विषय के बारे में भी बताऊंगा, बहुत बहुत धन्यवाद.